अगर आपका एक निया यूट्यूब चैनल है और आप अपने चैनल का लिंक अपने फ्रेंट के साथ शेयर करना चाते हैं तो लिंक काफी लंबा और काफी बोरिंग होता है आप अपने चैनल के लिंक को कस्टमाइज कर सकते हैं और उसे अपनी मन पसंद का रख सकते हैं उसे कहते हैं कस्टम जूरल कस्टम जूरल बनाने के लिए आपको कुछ कंडिशन होंगी जिने आपको फॉलो करना है सबसे पहले आपका चैनल एक महिना पुराना होने चाहिए और आपके चैनल पर 100 सबस्क्राइबर होने चाहिए आपके चैनल का logo होना चाहिए और चैनल आट भी होना चाहिए अगर आप इन चार कंदीशन को फॉलो करते हैं तो आप अपने चैनल के link को कस् convenience कर पाएं बने रहे ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ step by step कैसे आप अपना नया custom URL करेट करेंगे अगर आपने URL करेट कर लिया है तो उसे आप कैसे चेंज करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो बिना time based कि चलते हैं mobile की screen पर custom URL करेट करने के लिए सबसे पहले आपको Chrome browser ओपन करना है और YouTube को ओपन करना है जैसे YouTube को ओपन करेंगे आपको side में three dot का option मिलेगा three dot के option पर आपको क्लिक करना है और नीचे डिक्स टाप side पर आपको क्लिक करना है आप अपने laptop चाप PC में custom URL करेट कर रहे हैं तो आपके सामने इसी तरह का tab ॉपन होगा जैसे रहा ने ट्याप उपन होगा तो side पह आपको channel का लोगो नजर आएगा इस पर आपको क्लिक करना है जैसे इस परorsch Nous पर आपको क्लिक करना है जैसे ही इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने नया page open होगा आपके सामने YouTube studio पर लिए ओपन पर क्लिक करना है स्क्रोल करते हुए नीचे की तरफ आना है और यूट्यूब अकॉंट की अप्शन पर क्लिक करना है इसको ओपन करना है जैसे निया टैब अप्शन पर आपने चार कंडिशन को फॉलो किया है तो आपके चैनल पर भी इसी तरह से लिखा आएगा इस पर आपको क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद नेया टैब ओपन होगा जहां पर आप अपने मन पसंद का जूरल रखना चाहते हैं तो दूसरे अप्शन पर क् करते हैं तो आपको पहले नंबर की अप्शन पर क्लिक करना है और आपकोई और नाम रखेंगे तो आपको benefit नहीं होगा क्योंकि अगर आप अपने channel के नाम से URL रखते हैं तो आपको coffee benefit होगा अगर आप अपना link दूसरे लोगों के साथ share करते हैं तो आपके channel का नाम काफी अच्छा और काफी वैतर होता है तो change URL पर आपको click करना है जहां पर कोई conditions लिखी हुई है उसको tick करना है और change URL पर आपको click करना है confirm choice पर फिर click करना है तो थोड़ी दे loading लेगा और आपका URL create हो जाएगा आप भी अपना मनपसंद URL आपने channel का बना सकते हैं अगर आपने URL create कर लिया है तो उसे आप change करना चाहते हैं तो आपको फिर से crow में YouTube open करनी है थ्री डाट पर click करके डिक्स्टाप साइट कर लेना है उसके बाल आपने channel के logo पर click करना है और नीचे आपको बहुत सारे option मिलेंगे पहले नंबर पर आपको मिलेगा manage to or google account इस पर आपको click करना है जैसे इस पर आप click करेंगे जैसे go to about me पर click करेंगे आपके सामने निया page open होगा और नीचे आपको option मिलेगा about का about के option पर आपको click करना है तो जहां पर remove का option आ रहा है remove के option पर आपको click करना है और फिर से remove के option पर click करने के बाद आपकी जो URL जे वाला remove हो जाएगा आपका जोरल remove हो जाएगा आप अगर बापस उसको create करना चाहते हैं आपको चैनल के logo पर click करना है और YouTube Studio के option पर click करना है नीचे setting के option पर click करना है चैनल पर click करने के अबाद advanced setting और नीचे scroll करते हुए YouTube account नीचे आपको advanced setting का option मिलेगा उसके वाद आपको फिर से आप अपनी मनपसंद custom URL जहां से create कर सकते हैं जह short URL है इससे आपको coffee benefit होगा क्योंकि अगर आप अपने channel का link अपने friend के साथ share करते हैं तो लंबा चोड़ा link नहीं होता है यह बिल्कुल शोटा सा link आपके channel के नाम के साथ होता है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी like करें अगर आपको वीडियो अच्छी नहीं लगी है तो dislike करें अगर आप मेरे channel पर पहली वा रहा हैं तो red color के subscribe button पर click करके channel subscribe कर सकते हैं इसी तरह की latest videos के लिए मिलते हैं किसी नई वीडियो में ने topic के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै वारत